कि दिखे फ्रेंद्स आज हम आपको ये काना जी की ड्रेस बनाना बता रहे हैं कुछ भी टाइम भी नहीं लगता है और उन्हीं ज्यादा नहीं लगती है इनका घेज भी इतना अच्छा है है ये एक दो तेन, चार पांच, पांच कोनों की ये इनकी ड्रेस ये देखे ये और बंद रखा है कि पहनाने में भी मुश्कल नहीं होगी असानी से पहन भी लेंगे काना जी और तकलीफ भी नहीं होगी और बंद भी रहेगी पुरा बंद कर दो तो पहनने में बड़ी मुश्कल हो जाती है कि काना जी को तकलीफ होती है खेज के पहनाना पड़ता है यह दिखिए पीछे हमने बटन लगा दिया है तो आप इसको ऐसे बंद कर दें एक दम सुंदर से इनकी ड्रेस हो गई है अब यहां से भी हम इनको इनकी जो वेल्ट है कि एक टाइट नहीं करना है कि काना जी का पेट दब जाए बस इतना लूज रखिए कि कौई तकलीव ना हो कि उनका पेट दब गया जा कुछ है वह नहीं होना चाहिए तो आप अपने हिसाब से देख लेजिए जितना उनको टाइट रखना है रख लिए और यह हमारी उनकी तोपी होगी यह देखिए कितनी सुनदर सी छोटी सी हमने उनकी तोपी बना दी है है ताइप की हमने रहना है आप लोग को पसंद आई होगी तो अगर अच्छा लगा तो आप हमारे चैनिल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और वेल आइक ओन दबा द करते हैं हेलो फ्रेंड चलिए यह दिखिए हमने यह कलर गई धागा लिए तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं कि यहां पर भी हम यह देखें दस चेन डालेंगे हम एक दम छोटे से जीरो नंबर से लेगे तीन नंबर तक के काना जी की द्रेस बना रहे हैं हम दस चेन डालेंगे एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नो दस दस चेन डाली अब हम यहां पर एक चेन छोड़के सब में हम हाफ डबल क्रोश्य बनाएंगे हो समय हम एक हम चेन चोड़ेंगे ना डबल डालेंगे कि इसमें भी हम gjort के हाफ डबल क्रोश्य बनाती कि जाγए कि दस तीन एक हमने इनना चेन के लिए ले लिए और मारे वाकि नौड़ेन हमारी देल रह गी है हम अब सब के उपर एक एक हाफ डबल क्रोश्य बनाएं इस तरह हमने अब डबल क्रोश्य बनाएंगे और यहां पहली तो हमने डबल क्रोश्य बना लिया अब हम सब में इसी तरह हम जितने हमारे बस यहां पे हाफ डबल क्रोश्य है प्रिख में नीचे सब में हम दो दो बार हाफ डबल क्रूशे बनाएंगे कि एनकि ए तुर चुर चुर फैंटू करद में प्रॉट कि लास्ट में भी हम अपने डबल क्रोश्य एक बना लेंगे अब एक डो दो चेन बनाई और यहां पर भी हम वापस से बनाएंगे कि लास्ट में यहां दबल क्रोश्य एक ड Jaw Ск देव इक डबल क्रोश्य बना लेंगे अब यहां पर हमने सिंगल इस不了 कि दोड़ भी हमने और परसे हम दो चेन लेंगे फिर पहले में दो बर हाफ डबल क्रोश्य बनाएंगे एक दो उसके बाद हम वापस से सिंगल सिंगल हाफ डबल क्रोश्य बना रहे हैं कि हमारे कान जो बहुत छोटे हैं अब हमने तीन बार हाफ डबल को सिंगल सिंगल डाल दिया अब हम यहां फिर से दो बार हाफ डबल क्रोश्य एक ही चेन में बनाएंगे पर हम तीन बार हाफ डबल क्रोशे एकज्ञेन में बनाएंगे एक दो और यह तीन चौथे में हम वापस है दो बार हाफ डबल क्रोशे बनाएंगे एक और दो उसके बार फिर से हम एक दो तेन हमने सिंगल सिंगल हाफ डबल क्रोशर बनाया अब चौत्य में हम फिर से दो बार हाफ डबल क्रोशर बनाएं फिर हम एक दो और तीन और चौत्य में हमने वापस से एक ही चेन में दो बार डबल क्रोशर बना लिए अब हमारे पाद दो फंदे बचे वो हम दोनो को वो सिंगल एक एक चेन में एक एक डबल क्रोशर बनाएं अब एक दो चेन की अ यह दिखिए इस तरह से हमारे छोटे से काना जी कि चेस्ट का उपर का हिस्सा बन गया अब हम बाह निकालेंगे दिखिए फ्रेंट्स अब हमने एक चेन बनाई अब हम यहां पर चार हाफ डबल क्रोशर बनाएंगे तो तेन और चार उसके बाद हम वापस से एक दो तेन चार चेन छोड़ देंगे पांच में चेन में फिर से हाफ डबल क्रोशर बनाएंगे दिखिए उनकी बाह के लिए हो गया है एक दो तेन चार पांच छे साथ आठ हमने डबल क्रोशर बना लिए अब हम यहां पर गिनेंगे अब जो बचेंगे हम बीच के साइड बीच में सेंटर में हम जो अड़जस्ट करेंगे अब हम चार बाह के लिए यहां छोड़ेंगे एक दो तीन चार चार हम एक दो तीन चार चार हम चोड़ेंगे बाह के लिए बाकी आगे अभी दिखिए हमने अभी चार चे छोड़ेंगे एक दो तीन चार पांच में चेन में हम बनाएंगे उसके बाद यह दिखिए अभी ह हम पांच में चेन में हाफ डबल क्रोश्या बनाएंगे मारे पास एक डबल क्रोश्या हो गया है दो तेन चार हमारे यहां पांच बजगे हैं तो हम यहां पांच हाफ डावल प्रोशे बना रहें फिर एक और दो दीखें दो चेन बनाएं इस तरह से हमारे जो इसका चोटे से काना जी का हमारे उपर का चोली बन गई है अब हम यहां पर इसको इस तरह से हमने दो चेन बनाएं अब हम यहां वापस से एक एक में एक हाफ डबल क्रोशे बनाते जाएं कि चलिए हम पूरी लाइन करके आपको बताते हैं कि पूरी लाइन यहां तक हम हाफ डबल क्रोशे बना लें यह दिखें रहा है हमने यह भी हम लास्ट में आगे हमने यहां यहां से बढ़ गया है यहां से थोड़ा सा बढ़ा हो गया है अब हम यहां अब हम यहां पर ज्वाइन लेंग यहां से भी हम ज्वाइन कर देंगे यहां से ज्वाइन हो गया है अब चाहें तो नहीं भी ज्वाइन कर सकते हैं चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं अब हम यहां पर एक दो तीन हमने डबल चैन डाली हमने यहां और अब हम यहां पर दो एक डबल क्रोशे डाला अब हम एक दो चैन डालेंगे और एक चैन छोड़ के और दो दो चेन छोड़के यहां पर भी हम यह दिखिए डबल क्रोश्य बनाएंगे एक दो और तेन एक दो चेन बनाएंगे और यहां पर फिर हम वापस एक दो तिन के तीन हमने डबल क्रोश्य बनाया एक और दो चेन बनाएंगे यहां आपने हम इक और 115 जोड़के यह अपर तैना कि नेक्स चेन में एक और डबल क्रोश्य दो चेन बनाएं फिर एक और दो दो चेन छोड़के तिसी चेन में फिर से हम एक दो तीन डबल क्रोशे एक के चेन में डाला और एक दो चेन बनाएंगे और यहां पर वापस से तीन डबल क्रोशे उसी चेन में तीन डबल क्रोशे बनाएंगे एक दो तीन हमारे डबल क्रोशे होगे फिर से हम एक दो चेन करेंगे एक दो chain छोड़ेंगे और यहाँ पर एक next chain में फिर एक double crochet इस तरह बनाएंगे फिर एक दो उसके बाद फिर हम एक और दो chain छोड़ेंगे एक बार हम दो double crochet बनाएंगे एक बार इस तरह तीन double crochet बनाके दो chain बनाएंगे फिर से तीन double crochet बनाएंगे एक और दो फिर उसे में हम वापस से एक दो तेन फिर से हम एक दो तो चेन बनाएं दो चेन बनाएं चोड़के तीसरे में हम दो बार दो बार हम डबल क्रोश्य बनाएंगे एक डबल क्रोश्य बनाया next chain में फिर से double crochet बनाया फिर से हमने 1, 2 chain बनाई और next chain में हमने फिर से 2 chain छोड़ के यहां पर फिर से हमने 3 बार double crochet बनाया 1, 2, 3 और 1 और 1 chain बनाई फिर से हमने 1, 2 कि हुआ कि इस तरह से हम यहां पर दीखिए तेन 20 23 being बनाए थे ती सीजिर्जिद उसको जोइन कर कि Endeffroy on इस तरह समरा है है यह यहां से स्टार्ट किया था 2 लाइन हम ने using wire इस तरहा हमारा कंपलू और पीर से यहां यह देखि एक दो त्येney बनाएंगे और यहीं पर हम इसको दो बार डपल क्रोशिय बनाएंगे एक बार hau एक हमारा chain कहो गए एक हमने यह double crochet बनाया अब हम next chain में फिर से बनाएंगे इस तरह यह हमारे पास तीन double crochet हो गए हैं अब हम एक दो chain बनाएंगे और हम यहाँ पर वापस से एक दो और तीन तीन बार double crochet बनाया एक और दो chain बनाएं फिर से एक दो और तीन फिर एक दो chain बनाएंगे अब हम यहाँ पर यह देखें तीन बार double crochet बनाएंगे एक और फिर से इसमें दो बार बनाएंगे एक और एक दो फिर से एक दो chain बनाएंगे फिर इसमें बनाएंगे इस तरह हम अपना complete करें इसके बाद हम तीन है तो तीन का हम पांच करेंगे चलिए करके दिखाते हैं आपको पूरा जितना हमको लंबाई बनानी है बना के दिखाते हैं इसमें बना के उसके बाद एक हाफ डबल क्रोशे की लाइन बना दी अब हम यहां एक दो तीन चेन बनाएंगे और सब में हम एक हाफ डबल दो हाफ डबल क्रोशे बनाएंगे दिखिए हैं दो के सब में हम दो हाफ डबल क्रोशे बनाएंगे किसी में भी एक नहीं बनाएंगे ओ यह दिखिएू इस तरह हम अपना गेरा इनका बनाएंगे चुलिए बनाके दिखाते हैं आपको पूरा कम्प्लेट परके लास्ट तक यह इस तरह से अभी हम सब में दौदू हाफ डॉबल क्रोश्य बनाएं यह दिखिए लास्ट में हम एक ही डबल क्रोश्य बनाएंगे इस तरह हमने अपने लाइन कुम्प्लीट की सब में हमने दो दो हाफ डबल क्रोश्य बना लिए है अब चलिए अभी एक दो और तीन तीन चेन बनाएंगे तर्ड मारेंगे अब हम पहले में यह दिखिए दो हमारे हाफ डबल क्रोश्य नहीं बनाएंगे अब हम सब में डबल क्रोश्य बनाएंगे दो यह हमने तीन डबल क्रोश्य बनाएंगे अब हम एक दो चेन बनाएंगे और एक और दो छोड़के तीसरे में हम यह दिखिए एक उसी में फिर से बनाएंगे दो। फिर उसे में हम दो बार कुंगि 상halb हम 2 सब्सक्तर भार し डबल टोशर बनाओंगे फिर यहाँ फिर में 2 बार हम 2 एकड़र कुंगे धेंगे फिर एक दो उसके बाद फिर हम दो चेन छोड़ेंगे और यहाँ पर वापस से हम दो बार एक ही चेन में डबल क्रोशिय बनाएंगे फिर एक दो चेन बनाएंगे और उसे में हम वापस से दो बार डबल क्रोशिय बनाएंगे पर हम एक दो चेन बनाएंगे फिर एक और दो चेन छोड़के तीसरे में हम दो बार एक बार रफ डबल क्रोशिय और पर दूसरे चेन में हाफ डबल क्रोशिय फिर दो चेन चलिए इसी तरह पूरा करके दिखाते हैं लास्ट में हमने फिर से जो हमने चेन बनाई थी वहां पर एक हाफ डबल क्रोश्य बना लिए इस तरह से हमने अपना ये लाइन जो है कम्प्लीट की अब यहां से फिर से एक दो और तीन चेन बनाएंगे और यहां पर एक तो हमारे चेन के उपर होई गया है डबल क्रोश्य अब हम यहां में देखें। अब हम क्या करेंगें हम रखतीनी के अब हमें 2 डपल क्रोशे बना लिया। और 2 डपल क्रोशे के उंदर 2 हाफ डबल क्रोशे बना लेहे पिर हम एक 2 chains बनाएंगे। फिर उसी में हम वापस हैं और एक दो है नो तो डुट चार यहांट और टो फिर दो रुटी बना दिये तो आठ हमारे पास डबल क्रोशे हो गए, एक, दो, यह वाले जो हमारे दो डबल क्रोशे हैं, यह हमारे इसी तरह चलेंगे, इसको हम ना भड़ाएंगे, ना हम घटाएंगे, सीधा-सीधा इसी तरह बुलाएंगे, फिर दो डबल क्रोशे, दो डबल क्रोशे में, एक डबल तबॉर्ब डॉपर ही बनाएंगत। इस तरह से यह हमारे दो ही चलेंगे यह हमारे चार चार होगा है चले पूरा सरकल कंप्लीट करके आपको दिखाते हैं लास्ट में फिर से कि एक कऴोस개를y ke bunch कि यह चो पऩे हैं और यहंद कि यह मारे डबल क्रोश्य हैं व हू इसी तरह झाएंगे पुल और हम क्या ऐसार चलेगी अब हम 451 उपूर हमने रखन कि में थी आगन, यहां पर यह दिखिए यहां पर भी हम इसको तो हेसा जहां भी हम इनको जो चैन बनाइए थी वहां भी हम इनको जोईन कर देख हुआ है किस तरह शिर्फ से हम इन पर कर दो इतना खुला हो गया काहँ जी को पैहनाने के लिए छोटे से काहँ माफ जी को बहुत हो impatto के उपएंगे जाता दो आधि यहां भी हमने यहाँ पर हमने दो डबल कॉलोशे बनाए थे एक दो हमने चार डबल क्रोशे के उपर रिखेंगे चार डबल क्रोशे बना लिए अब हम फिर से हमारी चेन आ गई अब हम फिर से दो डबल क्रोशे चेन के अंदर डालेंगे एक और एक दो फिर से एक दो चेन बनाएंगे फिर उसी चेन के अंदर हम दो बार डबल क्रोशे बनाएंगे एक और एक दो इस तरह चेन के अंदर हमारे चार डबल क्रोशे होगे दो डबल क्रोशे फिर दो चेन फिर दो डबल क्रोशे अब फिर हम वापस से चार डबल बनाए थे इसमें दो बनाए नेक्स टाइम यह वाले जो दो है इसके साथ जुड़के चार के चार होगे दो हमने जाली चेन में बना दिये तो छे हमारे पास डबल क्रोशे होगा एक दो तीन चार पांट छे और यह दो चेन बनाई और फिर हम यहां पर भी हमको कुछ नहीं क दो क्रोशे के ऊपर हमको दो डबल क्रोशे ही बनाना है इसको हमने बढ़ाना गटाना नहीं है यह इस तरह से हमारे लाइन आती जाएगी बेशिए फिर से एक दो पिर से हम उसी तरह से बनाएंगे एक डबल क्रोश्य है कि दो डबल क्रोशे अगली कि दो हमने 4 दो डबल क्रोशे को और 4 दावल क्रोशे बना दिए अब हैं दोडबन बना 2 double crochet बनाएंगे और फिर से हम 4 के ऊपर 4 double crochet बनाएंगे और बाद में पूरा इसी तरह हम अपना circle पूरा complete करेंगे दिखे friends हमारा circle complete हुआ और साथ में हमारे काना जी की dress की length भी complete होगी दिखे एक दो तीन यहां पे भी हम इसको joint कर देंगे इस तरह से यह दिखे हमारा काना जी की चोटे से काना zero number के काना एक नमबर के काना जी को दुनों को आ जाएगी इस तरह घेर भी complete हो गया है अब हम यहां पे तोड़ा सा bidding बनाएंगे दिखे एक दो तीन और नेक्स चेन में हम इसको यह दिखे जॉइंट कर देंगे फिर एक दो तीन फिर से नेक्स चेन में इस तरह हम पूरी घेर में तीन तीन चेन बना के एक एक में हम इस तरह इसको जॉइंट करके किनारी बनाते जाएंगे देखिए दू तीन हम इसमें कोई छोड़ेंगे नहीं इस तरह किनारी हमारी बनती चले बनाके दिखाते हैं लिखिए फ्रैंस हमने लास्ट में हम आ गए हैं अब यहां भी हम इसी तरह से दो बचे हैं एक दो तेन बनाएं इसके अंदर स्लिफ्स जोइन के, दो तेन करो अभी इस तरह से भी हम यहां सिर्फ जैसे जॉइन करके इस दिखें करमारा पूरा करना जी कर जो ड्रेस से वह तेयार हो गया है इस देख यहां से का पर जी का ड्रेस कि अंब ने तैयार कर दिया है तो जो चलिए अभी हम यहां से इसको यहां से धागा कॉट काट देते हैं यह हमने धागा काट较 और और यहां अभी हम अंदर की साइड में धागा करके इसको पधु, तो बंद कर देगी कि हमाला जो धागा है वो बाहर की साइड में दीखें ने कि जितना ज्यादा ज्यादा अंदर हो जाए उसको अंदर कर दो बाद में हम जो बाहर का होगा थोड़ा सा काटेंगे कि इस तरह से हमारा काना जी के द्रेस तेयार हो गई है यह हमने इस तरह से बना दी यह भी हम इनकी टोपी बनाते ही दिकी टोपी के लिए हम इस तरह से मैजे गांट लगाएंगे अब यहां पर भी हम एक चेन बना लेगे एक दो तीन तीन चेन बनाई अब हम यहां पर दस वार डबल क्रोशर बना लेगे एक एक मारी चेन कहोंगे दो तीन चाव प्रच्च्च्च्च्च्च्च्च्ким हत् प्रॉण। कि आठ कि नो है यह दस हमने दस वार डबल क्रोशिय बना लिए अब हम इसको यहां से धागा खेंच लेंगे कि इस तरह से जोइन कर देंगे हमने तीन चैन ले थी तीसरी वाली चैन में यहां पर अभी हम जोइन करेंगे अब हम एक दो चैन लेंगे और सब में अब बढ़ाएंगे क्योंकि बहुत छोटे काना जी हैं जितनी चेन हमारे पास है उपर दिख रही उतने ही हम डबल क्रोश्या बनाएंगे जीरो नंबर के काना जी बहुत छोटे हो होते हैं इसलिए हम कि ज्यादा पंदें नहीं बढ़ाएंगे कि कि आपके तीन चेन आ गई एक दो दो चेन बनाई थे हमने यहां पर हमने सलिप्से से ज्याद कि फिर में एक तो चेन बनाएंगे फिर इसी तरह पूरा सर्कल कम्प्लीट करें इसी तरह पूरा सर्कल कम्प्लीट करके आपको दिखाते हैं देखे कि लास्ट में यहां भे आप चाहें तो एक लाइन और भी ढाल सकते हैं अब हम यहां पर एक एक चेन में एक एक स्थिच सीच इसी तरह बनाते जाएंगे यहां पर एक-एक स्थिच बनाएंगे ताखिए तोपी जो है ओगे से निकले में तो टोपी क्या है आगे से निकल जाती है ज्यादा लूज होएगी तो निकल जाती है टाइट होती है तो सिद पर नहीं आती है इसकी निए यह हमने यहां लास्ट में आए यहां पर भी हम स्लिपसी से जॉइंट करेंगे अब यहां जैसे यहां पर हमने एक किनारी डाली है यहां भी हम किनारी बनाएंगे एक दो टीन चेन में डालेंगे और स्लिपसी से जॉइंट करेंगे एक दो टीन हमको कोई चेन छोड़नी नहीं है सब चेन में हम कोई सी तरह स्लिपसी से जॉइंट करना है एक दो तीन और नेक्स चीन में जोइन करें एक दो तीन तीन बनाई और यहां पर इसको स्लिप स्टीच से इसको जोइन करें एक दो तीन एक दो तीन इस तरह हमने अपने टोपी भी कंप्लेट ही तीन तीन जो तीन कोई चेन छोड़ने भी नहीं है और एक बार चेन में दो बार भी नहीं डालना है अ जो इस तरह से हमने हां पर यहां लास्ट में हां यहां स्लीप सीजिंट और एक चेंग बनाएंगे और धागा यहां और इसको हम धागा जो है अंदर की साइड में ले लेंगे इसको उल्टा कर लेंगे और दोनों धागों को अंदर की साइड में डाल देगे और इसको भी हम इसी तरह देखी टाइट करकी यहां पर गाट लगा देंगे तांकि हमारा जो धागा है वह ज्याजा इसको इस तरह से लूज ही छोड़ेंगे नहीं तो साइड से हमारा जो टोपी का हिस्सा है वह उपर की साइड में हो जाएगा अब इसको भी हम थोड़ा सा अंदर करकी बाकी धागा जो एक्स्ट्रा है वह हम काट देंगे यह लिए के निरल निर्ञ आहरे क्ट में मुइर भी देव सब क्हश्ता है चाह्त्रा ह्चाय sia इसका जो तह सबने देंगेर्स यह मरु मुँखेंगे लुखेंगे तो अगर आपको लगे कि और लूज है तो आप इसको अंदर करके एक-एक अगर आपको लगे कि हां भी बहुत लूज लग रही है तो आप यहां से इसको एक-एक और स्रीप सीच डाल सकते हैं तो उससे वह ज्यादा टाइट हो जाएगे अब हम चेन डाल के आपको दिखाते हैं